पंजाब दा इक गराम पिंड जिस दा नाम चबबा सी उत्थे इक इस्तरी रहंदी सी जिस दा नाम माता शलक्षनी देवी सी उस दे कार कोई उलाद नहीं होई सी उसने उलाद दी प्राप्ती लई बहुत सारे उपचार किते अते अनेक तार्मिक स्थाना उत्ते उलाद प्राप्ती लई प्रात्नामावी कितियां ओह अनेक का तार्मिक पूर्शा दे कोल आपनी बेंती लेके पुंची पर सब ने एही जवाब दिता कि माता जी तो आड़ी किसमत विच उलाद सुख नहीं लिखिया आन्त तुसी संतोष रखो पर ओहो इस्तरी दे दिल विच सबर किते ओहो हमेशा चिंतत रहन लगई इक दिन उस दी इक सिख वलू पेट होई उसने उस इस्तरी नू केहा कि तुसी शिरी गुरु नानक देव सैब जी दे वारश शिरी गुरु हर गोबि सैब जी नू अरदास करो इक दिन माता सुलक्षनी जी नू पता लगगा कि शिरी गुरु हर गोबि सैब जी चब्बा ग्राम दे नस्दीक जंगला विच शिकार खेड़न आये होए हन ओहु तुरंत उना दा रस्ता रोक के खड़ी हो गई गुरु जी ते पुच्छन ते उसने दस्या कि गुरु जी मेरा नाम सुलक्षनी देवी है मैं तो आड़ी बहुत मेहमा सुनके तो आड़े कोल आई हां कि तो आड़े ते पर उसा कर्न नाल इच्छा रखन वाले दी हमेशा इच्छा पूरी हुन दी है मेरे कार पुत्तर दी पदाश नहीं हो रही मैं अनेक इलाज करके हार गई हां हुन मैं तो आड़े कोल चालके आई हां मिन्नु शर्न वीच आई जान की एक पुत्तर दी बक्षिश करो गुरु जी ने उसनु त्यान नाल वेख्या अति केहा माता जी तो आड़ी किस्मत वीच उलाद सुख नहीं लिख्या माता शुलक्षनी जी एह सुन के उदास हो गई ते समझ लेया की पुत्तर दा सुख होना मेरे पागा विच नहीं लिख्या ओहो बोत उदास हो के किसे था बैठ गई फिर उमें ही उदासी विच चल दी जान दी होई पाई गुर्दा जी ने वेख्यी ता उसनु दुखी जान के पुछेया हे माता ता नू की होया है क्यों अपने माननू चिंतत किता है इस्तरी ने सारी कहाणी सुनाई मैं पुत्तर प्राप्ती लई गुरुजी कोल आई सी गुरुजी ने मुस्कुरांदे होये मुखतों फर्माया की तेरे मस्तग ते पुत्तर सुख नहीं लिख्या ता उस वेले पाई गुर्दाजी ने उस दी सारी गल सुन के उसनू पुत्तर प्राप्त करंदी विदियोपनावन लई सिख्या दिती की होन तुसी कलम अते शाई नाल लैके दुबारा गुरुजी कोल पुत्तर दी इच्छा ता आरके जाओ जुदु गुरुजी एहे कैन की तेरे निसीब विच्च उत्तर नहीं लिख्या है ता उस समय तु कलम अग्ये करके इस तरह कैना की उत्ते उत्ते सारे तुसी आप ही लिखन वाले हो जिकर मेरी किस्मत विच उत्ते नहीं लिख्या ता किर्पा करके हुण लिख देवो छरंच आई जान के मेरी इच्छा पूरी करो सुलक्षनी देवी ने अपने पलेदी सिख्या सुन के हिर्देच वसाल लई अते अगले दिन उसे तरा कित्ता रात बित्ती अते जदू सिवेर हो गई ता गुरुजी ने शिकार खेड़न लई त्यारी करवाई गुरुजी ने सारे वस्तर सस्तर तारन कर लई गुरुजी कोडे ते स्वार हो गई अते बहु सारे सुरमे पिछे चाल पे उस वेले गुरुजी ने कोडेनु प्रेर के सैनिका दे नाल होली होली पिंड तों बाहर निकलन लगगे ता ओहो इस्तरी बड़ी उतावली होई उत्ते पोंच गई अते उद्धर वाल अग्ये होके खलो गई जिदर गुरुजी जारे सन ओहो कैन लगगी हे द्यालू गुरु गुरीब नवाज जी मेरी पुत्तर प्राप्ती दी वड़ी इच्छा पूरी करो हे समरत गुरुजी मैं तो अड़ी वड़ी आई सून के दूरों चाल के आप जी दी शरंच आई हाँ गुरुजी ने मुस्करांदे होई वेख्या अते केहा कि तेरी किस्मत विच पुत्तर नहीं लिख्या ता उस वेले इस्तरी ने सोना मुक्का प्राप्त कर लेया अते अग्ये चाल के गुरुजी दे नेड़े हो गई उसने हाथच कलम अते द्वात लाया के गुरुजी अग्ये बेंती किती कि तुसी इत्थे उत्थे सब थाईं आप ही लिखन वाले हो जेकर आप जी ने उत्थे नहीं लिखेया किर्पा करके ओहो होन लिख देवो गुरुजी उस दी जुगतनों जान के परसन होए अते फर्माया कि तेरे कार एक पुत्तर जरूर होवेगा माता सुलक्षनी ने सुनके केहा गुरुजी मिनु लिख के विश्वास दुआओ ता मेरा मान टीक जावेगा गुरुजी ने माता जी वल्लू कागज लाया के उस उत्ते इक लिखना शुरू ही कित्ता सी कि उनादे कोडे ने टांग हला दित्ती जिसदे नाल गुरुजी दी कलम हिल्लन वलू एक दा साथ आंक बाणें गया जदु लिख्या होया आंक गुरुजी ने वेख्या ता उस वेले बहुत परसन होके फरमाया हे मातां तु एक पुत्तर लई साठी शरंच आई सी पर मल्लो मल्ली साथ आंक लिख्या गया हुन कार जाओ साथ पुत्तर प्राप्त करेंगी जिसी इच्छा करके आई सी ओह पुरी हो गई है एह सुन के माता सुलक्षनी जीदा हिर्दा बहुत अननदित होया गुरु तान है कैके उसने नमसकार किती गुरु जी कोल वर प्राप्त करके ओह कार चली गई अते जित्ते कित्ते कै कै के गुरु जीदा जास फलाउन लगई गुरु जीदा वचन पूरा होया कुझ समा बाद माता सुलक्षनी जीदे इत्थे सत्थ पुत्तर होये जो शीरी गुरु नानक देव सैब जीदे पंथ उत्ते बेहद शर्दा बगती रखते सान सास संगजी इस विडियोन लाइक करो शेर करो अते कमेंट बगस विच्च वाहिगुरु जुरूर लेखो